Class 11 NCERT maths exercise 3.3 का question नंबर वन सिक्स का सॉल्यूशन करेंगे, वो भी बहुत आसान तरीके से। तो आप इस video को पूरा देखिए दोस्तों, ज़्यादा बड़ा video नहीं है, केवल तीन मिनट का video है। इस एक्सरसाइज को करने के लिए दोस्तों आपको जो बेसिक फॉर्मूले दे रखे हैं आपके NCERT में वो सारे याद होने चाहिए। पहली बात तो ये गांठ बांध लो। अब देखो यहाँ पर इस question में करना क्या है, आपको दो साइड दी गई है, पहले उन साइड का हम नाम लिख देते हैं। देखो अपना ये वाला हाथ ऊपर उठाओ, कॉपी को सामने देखते हुए, कौन सा है राइट हैंड साइड, तो ये वाली साइड बराबर के इस तरफ राइट हैंड साइड हो गया। ये वाला हाथ उठाओ, ये आपका लेफ्ट हैंड साइड हो गया। ओके, अब मुझे करना क्या है, लेफ्ट हैंड साइड को लेना है, उसको सोल्व करना है और राइट हैंड साइड लाना है। ये मेरा टारगेट है। इतना समझ आते ही मतलब हमारा काम हो गया, ऐसे समझो। अब देखो ये आपका लेफ्ट हैंड साइड क्या है, cos nine x minus cos five x by sine one seven x minus sine three x है। अब दोस्तों जैसे ही मैंने इस साइड को देखा तो मेरे दिमाग में घंटी बजने लगी ऊपर के, यहाँ पे ऊपर के भाग को देखते हुए कि cos x minus cos y equal to minus two sine x plus y by two sine x minus y by two मेरा फॉर्मूला होता है। इस फॉर्मूले को यहाँ पर मैं लगा देता हूँ। देखो यहाँ x की जगह आपका कितना है, इस फॉर्मूले से तुलना करो, आपका नाइन एक्स है, y की जगह कितना है आपका दोस्तों फाइव एक्स है। यहाँ पे क्या आ रहा है देखो, minus two sine x plus y यानी nine x plus five x कितना बन गया दोस्तों आपका वन फोर एक्स बन गया। ओके, डिवाइड बाई कितना है आपका टू है। अब ध्यान से देखो आगे क्या है, sine x minus y by two यानी nine x minus five x कितना four x by two. Okay, ऊपर का भाग का काम हो गया तो मैं नीचे से बात, नीचे वाले भाग से आकर बात करता हूँ। नीचे क्या है, sine x minus sine y का फॉर्मूला काम में लेंगे, ये होता है equal to two cos x plus y by two sine x minus y by two. इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं, जब माइनस आता है तो कोस पहले आता है और जब यहाँ प्लस आता है तो साइन पहले आएगा। वो आप जब वहाँ पे एक साथ सारे फॉर्मूले देखेंगे तो इस प्रकार से रिलेट करके याद करेंगे तो आपके लिए आसान रहेगा। ओके, इसीलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला कि सारे फॉर्मूले याद कर लो। अब आपको यहाँ पर करना क्या है, देखो यहाँ x की जगह कितना है आपका सत्रह एक्स है और y की जगह कितना है थ्री एक्स है। यहाँ क्या बन गया सत्रह प्लस सत्रह एक्स प्लस थ्री एक्स कितना ट्वेंटी एक्स और डिवाइड बाई आपका कितना टू। यहाँ सत्रह एक्स माइनस थ्री एक्स कितना? One four x divide by two बन गया। अब ध्यान से देखो, आंखें खुली रख के, ये भी क्या है? Sine one four x divide by two है, ये भी sine one four x divide by two है। तो ये तो देखो आपका डायरेक्ट क्या हो गया? कैंसिल हो गया। और यहाँ पर ये टू से टू आपका कैंसिल हो गया और ये माइनस साइन पड़ा है। यहाँ पे बचा क्या देखो, यहाँ पर टू से फोर कितना टू टाइम कैंसिल होता है, यानी आपका साइन टू एक्स आ गया। और यहाँ पर देखो टू से ट्वेंटी कितना आपका टेन टाइम कैंसिल होगा। अब ध्यान से देखो अपनी राइट हैंड साइड को, क्या यही है? हाँ यही है। देखो minus sine two x by cos ten x equal to right hand side, ये क्या हो गया दोस्तों आपका इति सिद्धम, हैंस प्रूव्ड। तो यही दोस्तों छोटा सा आपका question है जो कि अभी हमने सोल्व कर लिया। चैनल को सब्सक्राइब करो, video को लाइक करो, शेयर करो, अन्य video देखने के लिए नीचे कमेंट करो।